हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Princewood Education में। आज की इस क्लास में हम EVS NCERT आधारित चैप्टर स्कूल जाने के संसाधन के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं असम से। असम में क्या होता है, बांस से बना हुआ पुल होता है, ठीक है। असम के बारे में बताया गया है कि हमारे यहाँ बारिश बहुत बहुत होती है, कभी-कभी तो चारों ओर घुटनों तक पानी भर जाता है, फिर भी हम स्कूल जाने से नहीं रुकते हैं। बताया गया है कि जो असम है वहाँ पे बारिश बहुत अधिक होती है, कभी-कभी तो चारों ओर घुटनों तक पानी भी भर जाता है, फिर भी हम स्कूल जाते हैं, ठीक है। घुटनों तक पानी भरा होता है फिर भी हम स्कूल, स्कूल जाते हैं, स्कूल जाने से नहीं रुकते हैं। एक हाथ में किताबें होती हैं और दूसरे हाथ में बांस को पकड़ते हैं और हम जल्दी जल्दी बांस और रस्सी से बने पुल को पार कर जाते हैं। जो बांस और रस्सी से बना हुआ पुल है हम उसको पार कर जाते हैं। तो बांस से बना हुआ पुल बम्बू ब्रिज कहाँ पे हो जाएगा, असम में हो जाएगा। कहाँ पे हो जाएगा, असम में हो जाएगा। बम्बू ब्रिज तो है वो असम में हो जाएगा। यहाँ पे बारिश बहुत अधिक होती है, यहाँ पे क्या होता है, बच्चों का घुटने घुटनों तक पानी भर जाता है, फिर भी वह स्कूल जाने से नहीं रुकते हैं। एक, एक हाथ में किताबें होती हैं और दूसरे हाथ में बांस को पकड़ते हैं। हम जल्दी जल्दी बांस और रस्सी से बने पुल को पार कर जाते हैं। दूसरा है टोली से। स्कूल पहुंचने के लिए हमें रोज नदी पार करनी होती है। खूब चौड़ी और गहरी नदी होती है। नदी पार जाती हुई मजबूत लोहे की रस्सी होती है। यह दोनों तरफ से भारी पत्थरों या पेड़ों से कसकर बंधी होती है। इसे बताया गया है दोनों तरफ से भारी पत्थरों या पेड़ों को पेड़ों से कसकर बंधी होती है। ट्रॉली किसे कहते हैं? जो लकड़ी से बना हुआ झूला होता है उसको ट्रॉली कहते हैं। पुली की मदद से इस रस्सी पर सरकती है और हम चार पांच बच्चे एक साथ ट्रॉली में बैठ जाते हैं और पहुंच जाते हैं नदी के उस पार। कहने का तात्पर्य यह है कि स्कूल पहुंचने के लिए हमें रोज़ नदी पार करनी होती है और खूब चौड़ी और गहरी नदी होती है। इसके कारण क्या करते हैं ये लोग कि जो ट्रॉली होती है, लकड़ी से बना झूला होता है, उसमें चार पाँच बच्चे, बच्चे जो होते हैं वो बैठ जाते हैं एक साथ और पहुंच जाते हैं नदी के उस पार। नेक्स्ट पढ़ते हैं सीमेंट का पुल। तो इसमें क्या होगा कि आपको कोई स्टोरी दी जाएगी क्वेश्चन में, आपको बताना है कि वो कहाँ से है, असम से है, क्या है, ट्रॉली किसे कहते हैं, ठीक है, सीमेंट पे क्या क्या यूज़ होता है, सीमेंट का पुल के बारे में देखते हैं। तो हमें भी कई बार कई जगह पानी पार करना पड़ता है, तब हम भी पुल से जाते हैं। तो यह किससे बना होता है? सीमेंट, ईंटों और लोहे के सीढ़ियों से बने होते हैं। देखो पुल पर चढ़ने उतरने के लिए सीढ़ियाँ भी हैं, मतलब चढ़ने के लिए भी सीढ़ियाँ होती हैं और उतरने के लिए सीढ़ियाँ होती हैं। नेक्स्ट है वल्लम, ये इंपॉर्टेंट है। वल्लम क्या है? वल्लम केरल में है, ठीक है। केरल के कुछ भागों में बच्चे पानी को पार करने के लिए वल्लम, वल्लम क्या है? लकड़ी की बनी छोटी सी नाव है। आपसे क्वेश्चन पूछेंगे जो वल्लम है वो क्या है? वो लकड़ी की बनी छोटी सी नाव है जिसमें बैठकर जो बच्चे होते हैं वो स्कूल जाते हैं। कि वह स्कूल जाने के संसाधनों का प्रयोग हुआ है कि केरल में किस तरह से होता है, असम में किस तरह से होता है, ठीक है, राजस्थान में किस तरह से होता है। तो सबके अलग अलग संसाधन बताए गए हैं कि जो वल्लम है, वल्लम क्या है, लकड़ी की बनी छोटी सी नाव है जिसमें बच्चे क्या होते हैं स्कूल जाने के लिए वल्लम मतलब लकड़ी की छोटी सी बनी, लकड़ी की बनी छोटी सी नाव का यूज़ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ते हैं ऊँट गाड़ी। अब ये ऊँट गाड़ी कहाँ पे है? राजस्थान में है। बताया गया है कि हम रेगिस्तान में रहते हैं, हमारे यहाँ दूर दूर तक रेत नज़र आती है, दिन में तो रेत खूब तपती है, हम ऊँट गाड़ी में बैठकर स्कूल पहुँचते हैं। तो इन्होंने बताया है, ये राजस्थान में है, ठीक है, इन्होंने बताया है कि वहाँ पे रेत ही रेत होती है चारों तरफ, धूप जो है वो रेत पे पड़ती है तो बहुत थप, वो बहुत तपती है, ठीक है, उससे बहुत गर्मी लगती है। तो हम क्या करते हैं, हम लोग क्या करते हैं, ऊँट गाड़ी जो होती है उस पर बैठकर स्कूल जाते हैं। नेक्स्ट है बैलगाड़ी। तो हम बैलगाड़ी में बैठकर हरे भरे खेतों में से धीरे धीरे निकलते हुए स्कूल पहुंचते हैं। तेज़ धूप या बारिश हो तो हम अपनी छतरियां खोल लेते हैं। ये गांव के बारे में बताया गया है कि गांव में क्या होता है कि तेज़ धूप के कारण क्या होता है कि हम बैलगाड़ियों में बैठ जाते हैं, वहाँ पे हरे भरे खेतों का आनंद लेते हैं, बारिश होती है तो उसका भी आनंद लेते हैं। और क्या करते हैं, जब बारिश होती है या तेज़ धूप होती है तो हम अपनी छतरियों जो छाते होते हैं उसको खोल लेते हैं, ठीक है। ये गांव के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट है साइकिल की सवारी। तो स्कूल जाने के संसाधन के बारे में बताया गया है कि साइकिल से जा सकते हैं, बैलगाड़ी से जा सकते हैं, ऊँट गाड़ी से जा सकते हैं, ठीक है। और कहाँ पे प्रयोग होता है ये आपको याद रखना पड़ेगा कि जो ऊँट गाड़ी है वो राजस्थान में प्रयोग की जाती है। वल्लम जो है, वल्लम किसे कहते हैं, लकड़ी की बनी छोटी सी नाव होती है, तो वल्लम जो है वो केरल में यूज़ करी जाती है, ठीक है। बांस से बना पुल जो है वो असम में यूज़ किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ रहे हैं कि साइकिल की सवारी। हम लंबे रास्तों पर साइकिल चलाकर स्कूल जाते हैं। पहले तो स्कूल दूर होने के कारण कई लड़कियां स्कूल जा ही नहीं पाती थी, पर अब सात आठ लड़कियों की टोली जो है मुश्किल रास्तों को भी पार कर जाती है, क्योंकि उनके पास क्या है, साइकिल है। इसलिए सात आठ लड़कियां जब मिल जाती हैं तो वो क्या करती हैं, एक साथ स्कूल चली जाती है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, जो रास्ते मुश्किल होते हैं वो आसान हो जाते हैं। नेक्स्ट है यह है जुगाड़। अब ये जुगाड़ वाला जो आइटम है वो कहाँ पे है, वो है गुजरात में, ठीक है। वहाँ पे जुगाड़ नाम की एक गाड़ी होती है जिस जो कि गुजरात में पाई जाती है, वहाँ बच्चे इससे स्कूल जाते हैं। तो उन्होंने रखा है अपनी गाड़ी का नाम क्या रखा है, जुगाड़। तो उन्होंने बताया कि हमारी गाड़ी का नाम है जुगाड़, यह फटफट करती हुई चलती है, मतलब जब चलती है तो फटफट फटफट करती है, है ना शानदार, इसमें बोला गया है ना शानदार। आगे से देखो तो मोटरसाइकिल की तरह दिखती है, तो मोटरसाइकिल जो होती है, बाइक्स जो होती है उसकी तरह आगे से वो उसका जो मुंह होता है वो उसी तरह का होता है, और पीछे से वो लकड़ी के फट्टों से बनी होती है जिस पर क्या होते हैं बच्चे बैठते हैं। आगे जो होता है वो जो चलाने वाला है वो बैठ जाता है, आगे से वो मोटरसाइकिल की तरह दिखती है और पीछे से लकड़ी के फट्टों से बनी हुई होती है। तो जो जुगाड़ नाम की जो गाड़ी है वो कहाँ पे पाई जाती है, वो गुजरात में पाई जाती है। नेक्स्ट हमने पढ़ा जंगल से जाते बच्चे। अब कुछ बच्चे तो जंगल से जाते हैं। अब स्कूल पहुंचने के लिए हमें घने जंगल से निकलना पड़ता है। कहीं कहीं जंगल इतना घना होता है कि दिन में भी रात जैसा लगता है।
दिन में जाते हैं स्कूल, लेकिन वो जंगल इतना घना होता है कि क्या होता है कि जो आसमान होता है पूरा ऐसे करके ढक जाता है, जिससे क्या होता है जंगल क्या होता है जंग, अंधेरा लगता है जंगल में, ठीक है। तो वही कह रहे हैं कि दिन में भी वह रात जैसा लगता है। उस सन्नाटे में कई पक्षियों और जानवरों की आवाज़ें भी सुनाई देती हैं और ये जंगल से जाते हैं अपने स्कूल, ठीक है। नेक्स्ट हमने पढ़ा बर्फ बर्फ पर चलते बच्चे। तो उसमें बताया गया है कि देखो हम कैसे स्कूल पहुंचते हैं, मीलों फैली जो बर्फ़ होती है उस पर चलकर हम हाथ पकड़ पकड़ कर उतर कर पहाड़ियों बर्फ़ पर पैर जमाते हुए ध्यान से चलते आते हैं। मतलब एक दूसरे का हाथ पकड़ लेते हैं और क्या करते हैं, पहाड़ियों से सरकते जाते हैं। ताज़ी बर्फ़ में पैर धंस भी जाते हैं, अगर बर्फ़ जमी जमी हुई होती है तो फिसल भी सकते हैं, ठीक है। जमी हुई होती है तो आसानी से फिसल कर चले आते हैं, ठीक है। तो इस तरह से बताया गया है कि बर्फ़ पर चलकर बच्चे भी स्कूल जाते हैं। फिर नेक्स्ट हम पढ़ रहे हैं ऊबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते। अब ये कहाँ पर है? यह है उत्तराखंड में। ऊबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते जो है वो उत्तराखंड में है। इसमें बताया गया है कि हम पहाड़ी इलाकों में रहते हैं, यहाँ दूर दूर तक ऊबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते हैं। मैदानों या शहर में रहने वाले बच्चों को भले ही मुश्किल लगे, हम तो भागते हुए पहाड़ी रास्तों पर पार कर जाते हैं। इसमें यह बताया गया है सिर्फ कि जो ऊबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते हैं वह उत्तराखंड में है। इसमें बताया गया है कि जो ऊबड़ खाबड़ रास्ते हैं वो जो शहर के बच्चे हैं उनको जो भले ही मुश्किल लगे, जो शहर के बच्चे हैं उनको भले ही यह मुश्किल लगे, लेकिन हमारा तो ये रोज़ का काम है, हम इससे रोज़ से रोज़ यहाँ से गुजर कर स्कूल जाते हैं, इसलिए यह रास्ते जो हैं वो हमें मुश्किल नहीं लगते हैं। यह किसको मुश्किल लगते हैं? जो शहर में रहने वाले बच्चे हैं। तो हमने क्या पढ़ा? हमने पढ़ा कि स्कूल जाने के संसाधन कई प्रकार से हैं। कोई कोई लोग जो है वो बांस से बने पुल का इस्तेमाल करते हैं, तो बांस से बने हुए पुल का इस्तेमाल असम में किया जाता है। वल्लम जो होती है उसे लकड़ी की बनी छोटी नाव होती है, वो उसका इस्तेमाल केरल में किया जाता है स्कूल जाने के लिए, ठीक है। और जो ऊँट गाड़ी होती है, ऊँट ऊँट का संबंध क्या कहाँ से है? राजस्थान से है। तो जो ऊँट गाड़ी है वो कहाँ प्रयोग होती है? राजस्थान में प्रयोग होती है। बैलगाड़ी का यूज़ आपने देखा ही होगा कि बैलगाड़ी जो है वो गाँव में प्रयोग की जाती है। नेक्स्ट हमने देखा जो जुगाड़ है, जुगाड़ नाम की जो गाड़ी है जो आगे से कैसे दिखती है, मोटरसाइकिल की तरह दिखती है और पीछे से लकड़ी के फट्टों से बनी हुई दिखती है। तो वह वो कहाँ इस्तेमाल होती है? गुजरात में इस्तेमाल होती है। तो पूछा आता है जो जुगाड़ है वो कहाँ इस्तेमाल होती है, तो वह कहाँ पे इस्तेमाल होती है? गुजरात में इस्तेमाल होती है। वल्लम जो है वो क्या होती है? लकड़ी की बनी छोटी नाव होती है जो कि केरल में होती है। ऊबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते कहाँ पर है? यह उत्तराखंड में है, ठीक है। तो आज हमने पढ़ा स्कूल जाने के संसाधन के बारे में। तो आज ये टॉपिक हमारे यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम पौधे से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।